Very very good morning to everyone. और कैसे हैं आप लोग? ठंड तो काफ़ी पड़ रही है, है ना? स्पेशली कल से ठंड बढ़ गई है, तो आप लोग अपना बहुत ध्यान रखिएगा। और घर से बाहर तो पता ही है आपको कम से कम निकलना है, क्योंकि कोविड बहुत तेज़ी से फैल रहा है, यानी कि कोविड का न्यू वेरिएंट ओमिक्रॉन भी फैल रहा है बहुत तेज़ी से। तो चलिए आज जो वीडियोज़ हैं वो मैं आपको ये बता दूँ कि मैंने SHAKESPEARE के ऑलरेडी दो पार्ट डाल दिए हैं, यानी कि क्वेश्चंस के दो पार्ट डाल दिए हैं। पहला पार्ट 50 क्वेश्चंस का है, उसके बाद फिर अगला पार्ट जो है वो 145 क्वेश्चंस का था, और फिर ये तीसरा पार्ट होने वाला है जिसमें मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दे रही हूँ, उसको आप सॉल्व कीजिए। यानी मैंने आपको एक राइटर से रिलेटेड अभी तक तीन वीडियो दिए हैं, थ्री पार्ट्स मिलेंगे आपको। इसको आप अच्छे से रिवाइज कर लीजिएगा, अच्छे से पढ़ लीजिएगा, पूरा अच्छे से याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे हैं। बहुत अलग-अलग जगहों से मैंने इन क्वेश्चंस को कलेक्ट किया है, बहुत सारे सोर्सेज से। तो आप क्या करेंगे, इनको अच्छे से पढ़ लेंगे। मेरे पास बहुत सारी ऐसी बुक्स रखी हुई हैं और अभी बहुत सारी मैटर इस तरह से है जहाँ से मैं आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड करा रही हूँ। और जिसे बोलते हैं क्वेश्चंस बनाना, ऐसे मैंने ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैंने इन क्वेश्चंस को खुद ही फ्रेम किया है। जो लोग बोलते हैं वो झूठ बोलते हैं, क्योंकि आप देखोगे तो उनका मैटर भी आपको मिल जाएगा कहीं ना कहीं। तो मैंने इन क्वेश्चंस को अपने से फ्रेम नहीं किया है, इन्हों इन्हें मैंने विभिन्न जो सोर्सेज हैं, ये है कि हाँ आप मेरे चैनल पे क्वेश्चंस को पढ़ोगे तो आपको मतलब कई बुक्स नहीं लेनी पड़ेंगी। कम से कम मेरे पास चौदह से पंद्रह इस तरह की बुक्स हैं, तो उन सारी बुक्स को मिलाकर मैं आपको क्वेश्चंस दूंगी ताकि आपका कहीं भी कुछ छूटे ना, सब कुछ कवर हो जाए अच्छे से। ठीक है, तो चलिए क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। और मुझे लगता है ये तो मुझे कहना ही नहीं पड़ेगा, आप लाइक शेयर और सब्सक्राइब तो कर ही दोगे, कर देना है ना, मुझे पता है आपने कर दिया है। चलो थैंक यू। चलिए देखते हैं क्वेश्चंस को। क्वेश्चन है आपका, the sonnets were first published in 1609 quarto with the title, यानी कि आपको पता होगा कि इनका जो सोनेट है वो इन्होंने नहीं पब्लिश करवाया था, इसको थॉमस थ्रॉप ने पब्लिश करवाया था। किसने? थॉमस थ्रॉप ने पब्लिश करवाया था। और उसी के टाइटल का नाम पूछ रहा है कि जब उन्होंने पब्लिश करवाया था तो क्या टाइटल दिया था, तो इन्होंने टाइटल दिया था SHAKESPEARE sonnet never before imprinted. ठीक, ये उसका टाइटल है और ये 1609 में क्वार्टो एडिशन में पब्लिश हुआ था। इसको आप ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, which sonnets had previously been published in the 1599 miscellany the Passionate Pilgrim. ठीक, ये भी आपको बताना है। ये एक कोलैबोरेटेड वर्क था जिसमें आ, कुछ सोनेट्स पब्लिश हुए थे पैशनेट पिलग्रिम्स के साथ में, तो आपको बताना है कि आ, वो कौन से सोनेट हैं, किस नंबर के सोनेट हैं।
ऑप्शंस देख लीजिए आप, सोनेट नंबर 135, 141 या 136, 142 या फिर आपका 137 और 143 और फोर्थ ऑप्शन है सोनेट नंबर 138 एंड 144। तो जी हाँ, आपका राइट आंसर है सोनेट नंबर 138 एंड 144 जो पब्लिश हुआ था वो 1599 मिसलेनी द पैशनेट पिलग्रिम में पब्लिश हुआ था। ठीक है, आगे देखते हैं, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, आ, इसको मैं स्क्रीन को थोड़ा सा बड़ा कर देती हूँ तो आपको, आपको ताकि आपको फुल स्क्रीन में दिखे अभी, ठीक है ना। देखिए वही क्वेश्चन है जो मैंने आपको अभी बताया था। The publisher Thomas Thorpe entered the book in the Stationers Register on date, मतलब आपसे पूछा है कि क्या डेट है, तो इसका ऑप्शंस आप देख लीजिए। सही आंसर मैं बताती हूँ क्या है। इसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ट्वेंटी मई सिक्सटीन ज़ीरो नाइन। ठीक है, सी ऑप्शन करेक्ट है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Sonnet 126 of Shakespeare sonnet are address to a young man often called the fair youth. आपको पता है सोनेट नंबर एक से लेकर के 126 तक जो सोनेट है वो फेयर यूथ को कहा गया है कि उन्होंने डेडिकेट किया है। इसमें पूछा है वो कौन है, ये आपको बताना है। क्या वो हेनरी रिजले हैं अर्ल ऑफ साउथहैम्पटन, क्या वो हर हेनरी रिजले हैं अर्ल ऑफ पेम्ब्रोक, या फिर मैरी फिटन है डार्क लेडी। अब देखिए इसमें आपको आ, मतलब थोड़ा भी अगर पता तो आप जान जाओगे कि ये जो डार्क लेडी है ये ही है मैरी फिटन, इन्हीं का नाम है मैरी फिटन। नहीं, हाँ नहीं, तो मतलब ये ऑप्शन, ये ऑप्शन तो अपने आप गलत हो जाएगा। उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं, हेनरी रिजले तो सही है लेकिन अर्ल ऑफ पेम्ब्रोक नहीं थे वो, वो थे अर्ल ऑफ साउथहैम्पटन, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक, इसमें आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, the sonnet are almost all constructed from three quatrain which are four line stanza and a final couplet composed in. आपसे पूछ रहा है किस फॉर्म में लिखे हुए थे, यानी जो SHAKESPEARE के सोनेट है आपको पता है वो थ्री यानी कि क्वाट्रेन और कपलेट के पैटर्न में फॉर्म में रहते हैं, जिसमें आपको बताया है कि जो क्वाट्रेन होता है वो फोर लाइन का स्ट्रेंजा होता है, लेकिन जो कपलेट होता है वो किस फाइनल उसमें कंपोज होता है ये आपको बताना है। ठीक है, तो इसका आंसर कीजिए, इसका आंसर बताइए आप लोग, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव का। सही आंसर हो जाएगा आईएम्बिक पेंटामीटर, यानी कि ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है राइमिंग स्कीम। आपसे पूछा है शेक्सपियन सोनेट की राइमिंग स्कीम क्या है, आपको बतानी है। फटाफट बताइए इसकी राइमिंग स्कीम क्या है। ऑप्शंस आप देख लीजिए।
तो देखिए इसमें जो है यहाँ पर ई एफ ई एफ तक तो सही है, लेकिन इसके बाद क्या आना चाहिए, जी जी आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर ई एफ ई एफ ही आ गया, यानी कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है आपका। इसका राइम स्कीम हो जाएगा A B A B C D C D E F E F G G, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, in Shakespearean sonnet often either at the beginning of the third quatrain और of the last couplet mark the dash. Here the mood of the poet shift and the poet expresses a revelation और एपिफैंसी। देखिए ये जो क्वेश्चन कह रहा है वो ये कह, मैंने मैंने ये सारी चीज़ें, मैं इन क्वेश्चंस को तब कराया हूँ, मैंने ये सारी चीज़ें आपको कवर कराई हैं जब सोनेट पढ़ाया है तब, जब इनका जो सिलेबस में आपके दिया हुआ है सोनेट, उसको पूरा मैंने लाइन बाय लाइन डिस्क्राइब किया हुआ है, उसका अर्थ यानी कि हिंदी मीनिंग बहुत अच्छे से बताई है। अगर आप चाहो तो चैनल पे जा करके प्लेलिस्ट में एल टी ग्रेड की प्लेलिस्ट में देखोगे तो आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, वहाँ से आप देख लेना। तो इसमें पूछ रहा है कि इसमें क्या होता है, जो सडन चेंज होता है पोएट के माइंड में उसको क्या बोलते हैं, उस मार्क को क्या बोलते हैं, तो उसे मैंने आपको बताया है क्या बोलते हैं, वोल्टा बोलते हैं। इसके it means turn. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, among Shakespearean sonnet, sonnet 99 has. देखिए इनके कुछ जो है वो जिसे कहते हैं एक तरह से आ, आ, क्या बोलेंगे उसे, खैर छोड़िए, मतलब कुछ ऐसे सोनेट्स हैं जो उस पैटर्न को, हाँ उस पैटर्न को फॉलो नहीं करते हैं, जैसे 14 लाइन पैटर्न होता है ना सोनेट का, कि सोनेट में 14 लाइंस होती हैं, लेकिन इनके कुछ ऐसे सोनेट्स हैं जिसमें लाइंस अलग हैं और उनके पैटर्न अलग हैं। तो वो कौन-कौन से सोनेट हैं ये मैंने आपको बताया हुआ है, आप जाकर वहाँ पे बायोग्राफी वाले वीडियो में आराम से देख सकते हो। तो चलिए इसका मतलब ऑप्शन देख लीजिए आप, 15 लाइंस हैं, 16 लाइंस हैं, 17 लाइंस या 80 लाइंस, कितनी लाइंस हैं आपको बताना है। तो इनके जो सोनेट नंबर 99 है इसमें कितनी लाइंस हैं, 15 लाइंस हैं। बाकी सारी सोनेट्स में कितनी, 14 लाइंस हैं और 14 लाइंस होती हैं। आगे देखिए, among Shakespearean sonnet, sonnet 126 है 6 कपलेट्स राइमिंग, उनकी राइमिंग स्कीम क्या है ये आपको बताना है। सोनेट नंबर 126 में क्या है, ऐसे दो दो लाइन का मतलब दो लाइन के को एक कपलेट बोलते हैं, तो इस तरह के 6 कपलेट हैं, तो आपको बताना है यानी कितनी लाइंस हो गई, 12 लाइंस हो गई, छः दूनी बारह है ना, 12 लाइंस हो गई। तो उसका आपसे राइमिंग स्कीम पूछा है, तो क्या होगा ये आपको बताना है। इसकी राइमिंग स्कीम होगी A A B B C C D D E E F F, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होता है। आगे देखिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, among Shakespearean sonnet, sonnet 145 is composed in, किस पैटर्न में उसको कंपोज किया गया है, क्या वो आईएम्बिक पेंटामीटर में है या आईएम्बिक टेट्रामीटर में है या आईएम्बिक हेक्सामीटर में है या फिर अलेक्जेंड्राइन में है, किस में है, किस पैटर्न में इसको लिखा गया है, ये आपको बताना है, कंपोज किया गया है। तो देखिए जो उनका सोनेट नंबर 145 है ये आपका आईएम्बिक टेट्रामीटर में है, राइट। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं। ये सारा सोनेट से ही मोस्टली रिलेटेड क्वेश्चंस हैं क्योंकि उनके सिलेबस में दो सोनेट दिया हुआ है पोएम में, तो आपको उसको अच्छे से कवर करना है। बाकी सारे उनके प्लेस से जो क्वेश्चन आते हैं वो मैंने, वो मैं आगे और भी करा दूंगी, यानी मैं आपको SHAKESPEARE से बहुत सारे क्वेश्चन देने वाली हूँ, आप बिल्कुल इसकी चिंता मत करो, सब कुछ कवर हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखिए, ये चीज़ें आप ज़रूर पढ़ लीजिएगा क्योंकि जो, अ, कुछ लीक से हटकर क्वेश्चंस होते हैं यानी अलग होते हैं, जैसे उनके सारे सोनेट आपको पता है 14 लाइंस के हैं, आईएम्बिक पेंटामीटर में लिखे हुए हैं, लेकिन कुछ अलग हैं, कुछ 12 लाइन के हैं, कुछ 15 लाइन के हैं और कुछ आईएम्बिक टेट्रामीटर में लिखे हैं। तो इन सारी चीज़ों को आपको गौर करना है, इन पर ध्यान देना है क्योंकि क्वेश्चन हमेशा यहीं से आता है। ठीक, आगे देखिए, Which on one of the following term is often called for the England's national poet William Shakespeare? तो विलियम SHAKESPEARE के लिए, अ, क्या कहा जाता है उन्हें और क्या बुलाया जाता है, किस नाम से बुलाया जाता है, वो टर्म आपको बताना है। क्या मास्टर ड्रामेटिस्ट कहा जाता है या सुप्रीम पोएट कहा जाता है या फिर बार्ड ऑफ लंदन कहा जाता है या फिर बार्ड ऑफ एवन कहा जाता है। तो आपको पता होगा इन्हें बार्ड ऑफ एवन कहा जाता है और इन्हें the bard भी कहा जाता है। ठीक है, the bard भी कहा जाता है, दोनों चीज़ आप ध्यान रखिएगा। इसको मैंने बायोग्राफी वाले वीडियो में बहुत अच्छे से बताया है, आप वहाँ देख सकते हो, पूरा पूरी बायोग्राफी बहुत अच्छे से कंप्लीट कराई है चैनल पे। Who wrote the, uh, who wrote the celebrated book Shakespearean Tragedy? Shakespearean Tragedy किसने लिखी है ये आपको बताना है। ऑप्शंस हैं ए सी ब्रैडले, बी है एडवर्ड ब्रैडले या फिर एफ एच ब्रैडले या फिर, uh, फोर्थ ऑप्शन है डॉक्टर हेनरी ब्रैडले। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? ए सी ब्रैडले। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है, बहुत अच्छी बुक है, यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है। और ये देखिए पीजीटी 2010 में ये क्वेश्चन आया भी है कि शेक्सपियरियन ट्रेजेडी किसकी बुक है, तो वो ए सी ब्रैडले के है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। आगे देखिए अगला question, who is known as the fourth witch among the Shakespearean character? ये फेवरेट क्वेश्चन है, आप कहोगे आयोग का ये क्वेश्चन बहुत बार आया है। यहीं पर आप देख लीजिए पीजीटी 2000, अ, और पीजीटी 2009 में दो बार ये क्वेश्चन आया हुआ है, सेम क्वेश्चन। टीजीटी में भी ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। तो आप बताएंगे कौन है? लेडी मैकबेथ है। जो लेडी मैकबेथ है उसे ही चौथी चुड़ैल यानी फोर्थ विच कहा गया है, क्योंकि ऑलरेडी प्ले में थ्री विच तो हैं ही, तीन चुड़ैलें रियल में हैं जो कि स्टार्टिंग में ही, अ, क्या करती हैं, भविष्यवाणी प्ले में आगे चलकर पूरा करती हैं भविष्यवाणी। लेकिन ये इसका कैरेक्टर इतना मतलब, अ, उस तरह का है कि इसे क्या कहा गया है, फोर्थ विच कहा गया है। और इसका रियल नेम क्या है ये भी मैंने आपको बताया है। तो सारी चीज़ें मैंने कवर कराई हैं, आप देख सकते हो जाके पूरा, आप प्लेलिस्ट देख डालो एलटी वाला, सब कुछ मिल जाएगा आपको। 54 में देखिए अगला क्वेश्चन है, the name of Macbeth's wife is the Shakespearean play is.
मैकबेथ की वाइफ का क्या नाम है ये आपको बताना है। देखिए इसमें मैकबेथ की वाइफ का जो नाम है इनमें से कुछ भी नहीं है, यानी नन ऑफ the above हो जाएगा। ठीक, मैं ये इस क्वेश्चन का आंसर मैं दे चुकी हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे नहीं बता रही हूँ। ये आपके लिए होमवर्क है कि अगर आपको पता है तो आप कमेंट में लिख कर बताइए, लेकिन अगर आपको नहीं पता है तो ये क्वेश्चन मैंने चैनल पे करवाया है, जाइए वहाँ वीडियो देखिए और उस वीडियो में से फिर आप मुझे देख करके इसका आंसर रिप्लाई कीजिए। ये मैं आपको होमवर्क दे रही हूँ कि आपको मैकबेथ की वाइफ का रियल नेम बताना है। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन नंबर है fifty five, which is Shakespearean's longest play with, मतलब इतने वर्ड्स के साथ। ठीक, आपको बताना है कौन सा लॉन्गेस्ट प्ले है, क्या वो ट्वेल्थ नाइट है या रोमियो जूलियट है या टेम्पेस्ट है या फिर हैमलेट है। तो आपको पता होगा कि सबसे लॉन्गेस्ट प्ले कौन सा है, हैमलेट है, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, which play of the Shakespeare has been described as the world's most filmed story after Cinderella, यानी सिंड्रेला के बाद सबसे ज़्यादा फिल्माई गई कौन सी स्टोरी है ये आपको बताना है। ऑप्शंस हैं आपके Twelfth Night, Romeo and Juliet, Tempest या हैमलेट। तो कौन सा है? हैमलेट है। और अभी आ, कुछ सालों पहले भी आपने देखा होगा कि हैमलेट पे ही एक मूवी भी बनी थी। ठीक, चलिए आगे देखते हैं। With this key sonnet Shakespeare unlocked his heart, these words are from. ये वर्ड्स uh, किसके हैं, किसने ये वर्ड्स कहे हैं? तो ऑप्शंस हैं कॉलरिज के या बायरन के या हैजलिट के या फिर वर्ड्सवर्थ के। 57 नंबर क्वेश्चन आपको बताना है, तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? वर्ड्सवर्थ हो जाएगा, यानी कि वर्ड्सवर्थ ने कहा है कि विद this की, यानी सोनेट से, sonnet Shakespeare unlock his heart, उन्होंने अपना हृदय क्या है खोला है उसकी से। तो अगला क्वेश्चन देखिए, in Shakespearean tragedy character is not destiny but there is a character and destiny is remarked by. ये किसके द्वारा कहा गया है, किसके द्वारा रिमार्क किया गया है? ऑप्शंस हैं फर्स्ट निकोल, सी है ब्रैडले, सॉरी बी है ब्रैडले और सी है कॉलरिज, डी है गोडॉट। सही आंसर आपको बताना है क्या है, किसने कहा है? तो निकोल ने कहा है कि SHAKESPEARE की जो ट्रेजेडी है कैरेक्टर is not destiny, उसमें कैरेक्टर क्या है, डेस्टिनी नहीं है, but there is a character and destiny, लेकिन उसमें कैरेक्टर और डेस्टिनी दोनों है। तो ये किसने कहा है? निकोल ने कहा है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, if music is the food of love play on, give me excess of it. ये किसने कहा है, ये किस प्ले की ओपनिंग लाइंस हैं, ये आपको बताना है। ऑप्शंस देख लेते हैं फटाफट, इसके ऑप्शंस हैं Twelfth Night, Romeo and Juliet, the Tempest या फिर मैकबेथ। तो सही आंसर क्या है आप फटाफट बता दीजिए। सही आंसर है ट्वेल्थ नाइट, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है। आगे हेनरी रिजले यानी कि third earl of Southampton was Shakespeare's, वो SHAKESPEARE के क्या थे? पैट्रन एंड फ्रेंड थे या फिर कजिन थे या फिर फेलो एक्टर थे या फिर अंकल थे? वो कौन थे, उनका उनके साथ क्या रिलेशन था, ये आपको बताना है। तो option number one is correct, यानी वो उनके पैट्रन एंड फ्रेंड थे। ठीक है, आगे देखिए SHAKESPEARE sonnet are in the form, किस फॉर्म में होता है? अभी स्टार्टिंग में ही मैंने इसी वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया है कि उसमें क्या होता है, three quatrain and one couplet होता है, वन राइमिंग कपलेट होता है। तो option number A is correct है। आगे in the last phase of his life SHAKESPEARE wrote, यानी अपनी लाइफ के यहाँ से देखिए यही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि उनके लाइफ फेजेस से क्वेश्चन काफ़ी पूछता है कि उन्होंने अपने मिड फेज या लास्ट फेज में कौन से प्लेज, किस तरह के प्लेज लिखे हैं। फिर उनके फोलियो से क्वेश्चन आता है कि फर्स्ट फोलियो में कौन सा प्ले जो है वो ओमिटेड है और कब लिखा गया, कब पब्लिश हुआ, ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं। तो ऑप्शन आपको देख, ऑप्शंस देख लीजिए। ट्रेजिक कॉमेडी जिन्हें कि रोमांस के नाम से भी जाना जाता है, बी है कॉमेडीज एंड हिस्ट्री, सी है मेजर ट्रेजेडीज और डी है सोनेट्स एंड नैरेटिव पोएम्स। सही ऑप्शन क्या है आपको बताना है। सही ऑप्शन हो जाएगा आपका ट्रेजेडीज, ट्रेजिक कॉमेडी, यानी कि जिसे आप रोमांस के नाम से भी जानते हो। आगे है Which play of SHAKESPEARE has been described by T S Eliot an artistic failure? किस प्ले को टी एस इलियट ने आर्टिस्टिक फेल्योर कहा है, ये आपको बताना है। ऑप्शंस हैं Hamlet, Macbeth, Othello and King Lear. तो सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? हैमलेट। हैमलेट को उन्होंने क्या कहा है? एन आर्टिस्टिक फेल्योर कहा है। Option number one is correct. आगे देखिए, Which play of SHAKESPEARE has been described by T S Eliot an artistic success? किस प्ले को उन्होंने आर्टिस्टिक सक्सेस कहा है? तो उन्होंने मैकबेथ को, यानी मैकबेथ को उन्होंने सक्सेस कहा है आर्टिस्टिक, और हैमलेट को आर्टिस्टिक फेल्योर कहा है। ये दोनों चीज़ें याद रखिएगा। आगे है उन्होंने कितने सोनेट्स लिखे हैं, तो ये तो बहुत ही पेट क्वेश्चन है, सभी को पता है, 154 सोनेट्स लिखे हैं। अगला क्वेश्चन है which of the following writers is noted for what Keats called negative capability. Options हैं मिल्टन, टेनिसन, शैली या कीट्स। सही आंसर क्या हो जाएगा 66 नंबर का? इनमें से किस राइटर के बारे में कीट्स ने कहा है निगेटिव कैपेबिलिटी? तो सही आंसर आपको बताना है फटाफट। सही आंसर बताइए क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि SHAKESPEARE. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, Shakespeare owned Globe Theatre but it was buried during a performance of. Shakespeare जो है ग्लोब थिएटर के ओनर थे, यानी कुछ परसेंटेज उनके उन्होंने भी लिया था, बाद में ओनर थे। फिर बाद में ये कहिए कि आ, वो जो प्ले था, सॉरी प्ले नहीं, वो जो ग्लोब थिएटर था वो जल गया था, तो वही पूछ रहा है किसकी परफॉर्मेंस के समय, उस समय जब वो जला था तो किस प्ले की परफॉर्मेंस हो रही थी, हेनरी फोर्थ पार्ट वन की, या फिर हेनरी फोर्थ पार्ट टू की, या फिर हेनरी सिक्स, या फिर हेनरी एट्थ। तो आ, किस पर किसकी, हेनरी एट्थ का उस समय चल रहा था परफॉर्मेंस, उसी समय क्या हो गया था, आग लग गई थी और ये थिएटर जल गया था। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, who wrote tiger's heart wrapped in a player's hide, ये आपको बताना है सही आंसर। तो आ, ये SHAKESPEARE के बारे में किसने कहा है, किसने आ, लिखा है? ऑप्शंस हैं बेन जॉनसन, सिडनी, ग्रीन या मार्लो। तो आ, सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि ग्रीन। एंड अपस्टार्ट क्रो पूरा आप पढ़ोगे तो उसी में ये लाइंस दी हुई हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, who's the speaker of these lines, ये लाइंस को किसने बोला है, किसने कहा है? All the world's a stage and all the men's and womens merely player. और ये जो पूरा संसार है ये क्या है, एक स्टेज है और यहाँ के सारे जो मेन और वुमेन है वो क्या है, प्लेयर्स हैं। तो ये स्टेटमेंट किसका है? ऑप्शंस हैं फर्स्ट SHAKESPEARE, दूसरा है प्रॉस्पेरो, सी ऑप्शन है हेमलेट और डी ऑप्शन है जैक्वीज। तो सही आंसर आपको बताना है, फटाफट से रिप्लाई कीजिए। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि जैक्वीज ने ये स्टेटमेंट कहा है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, the phrase smart Latin and less Greek was used to Shakespeare's by. ये आ, किसके, मतलब इनके बारे में किसने कहा है? ऑप्शन है डॉक्टर जॉनसन या फिर आ, मिल्टन, सी ऑप्शन है ड्राइडन या फिर डी ऑप्शन है बेन जॉनसन। तो small Latin and less Greek किसने कहा है? बेन जॉनसन ने कहा है। एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ कि आयोग में एक बार सेम क्वेश्चन आया हुआ है, लेकिन यहाँ पर स्मॉल ना दे करके यहाँ पर लिटिल दे दिया है। ठीक है, तो जब आपको स्मॉल की जगह लिटिल दे देगा या लेस की जगह मान लीजिए यहाँ पे स्मॉल कर दे या कुछ कर दे, चेंज कर दे, तो वो ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा। ध्यान रखिएगा, ये मत सोचिएगा कि इसका मतलब तो छोटा ही होता है या कम होता है तो मैं इसको टिक कर दूँ, मतलब नहीं निकालना। एग्जैक्ट फ्रेज जब आपको मिलेगा कि स्मॉल लैटिन लेस ग्रीक, तभी वो सही होगा अकॉर्डिंग टू बेन जॉनसन। यहाँ पर कुछ भी होगा तो वो गलत होगा। तो यानी आयोग में इसको क्या है, फिर इसको गलत बताया गया और दूसरा ऑप्शन जो उसमें है वो सही बताया गया है। इस क्वेश्चन को मैंने करवाया है, एज it is question आप देखना चाहते हो तो SHAKESPEARE वाली प्लेलिस्ट में जाकर क्वेश्चन आप देख लीजिएगा। ठीक है, इंग्लिश लिटरेचर वाली प्लेलिस्ट में।
आगे देखते हैं, अगला है first folio, a posthumous collection edited of Shakespeare's dramatic works was published in, यानी फर्स्ट फोलियो, फर्स्ट फोलियो जो है वो कब पब्लिश हुआ था आपसे पूछ रहा है, क्योंकि ये इनकी जो है वो डेथ के बाद पब्लिश हुआ था, इसलिए यहाँ पे बोला गया है इसे। तो सही आंसर बताइए क्या है इसका 71 का, 71 का सही आंसर हो जाएगा 1623। ठीक है, अगला क्वेश्चन है in 1623 the two fellow actors and friends of Shakespeare's dash dash, यानी उनके नाम पूछा है, published a more definite text known as the first folio. तो ये क्वेश्चन फर्स्ट फोलियो से रिलेटेड क्वेश्चन इस बार भी पूछा गया था। ठीक, तो यह मैं बता रही हूँ ना, फोलियो से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, चाहे ये पूछ लेगा किसने पब्लिश करवाया, या फिर पूछेगा फर्स्ट फोलियो में जो है कौन सा ऐसा प्ले था वो नहीं था, कितने प्लेज उसमें रखे गए थे, ये सारे क्वेश्चन वहाँ से पूछे जाते हैं। तो आप इसमें सही आंसर बताइए क्या है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि John Heminges and Henry Condell. ठीक, option number one is correct. आगे पूछ रहा है आपका अगला क्वेश्चन है how many plays were printed in first folio format. First folio format में कितने प्लेज थे 1623 में? तो देखिए टोटल तो उनके 37 प्ले हैं, लेकिन फर्स्ट फोलियो में 36 प्ले रखे गए थे, पब्लिश हुए थे। एक प्ले पब्लिश नहीं हुआ था, वो कौन सा था? पेरिक्लेस। कौन सा था? पेरिक्लेस। तो ये क्वेश्चन भी पूछता है कि कौन सा प्ले पब्लिश नहीं हुआ था, तो आप नाम याद कर लीजिएगा पेरिक्लेस। आगे बढ़ते हैं, और पेरिक्लेस हुआ कब था? तो थर्ड फोलियो में, इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला है 74, the first folio edited the Shakespeare's play was dedicated to the in, incomparable pair of brethren William. किसको किया गया है? ठीक, ऑप्शन आपको बताना है हर्बर्ट को, जो कि थर्ड अर्ल ऑफ पेम्ब्रोक थे, and his brother Philip Herbert, जो कि अर्ल ऑफ मोंटगोमेरी थे, later fourth earl of Pembroke, Pembroke बने थे वो, यानी पहले आ, क्या कहते हैं आ, उनके हर्बर्ट के बाद, यानी थर्ड अर्ल ऑफ पेम्ब्रोक के बाद फिर यही बने थे उनके भाई। फिर उसके बाद dark lady second option, fair youth third option, या फिर डी है sir Thomas Wyatt and earl of Surrey. तो 74 का आंसर आपको बताना है क्या है। तो देखिए 74 का ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है, क्योंकि ये जो है वो हर्बर्ट को यानी थर्ड अर्ल ऑफ पेम्ब्रोक को क्या किया गया था, डेडिकेट किया गया था। ठीक है, ये याद रखिएगा इस लाइन को, incomparable pair of brethren William Herbert और फिर फिलिप हर्बर्ट को किया गया था बाद में, जो कि फोर्थ अर्ल ऑफ पेम्ब्रोक बने थे। अगला क्वेश्चन है which of the following plays of Shakespeare are included in the first folio edition.
सही आंसर आपको बताना है इसका, कौन सा प्ले जो है वो इंक्लूड किया गया था। तो देखिए इसमें सही आंसर हो जाएगा आपका नन ऑफ these, ठीक, क्योंकि इसमें से कोई भी जो है वो इसमें इंक्लूड नहीं था। आगे देखिए अगला क्वेश्चन है, who called Shakespeare dear son of memory, great heir of fame, what needest thou such weak witness of my, of thy name, and sweeter Shakespeare fancy's child. ये किसने कहा है? मिल्टन ने, कॉलरिज ने, जॉन, बेन जॉनसन ने या फिर अर्नोल्ड ने? तो ये किसने कहा है ये आपको बताना है। तो ये किसने कहा है? ये मिल्टन ने कहा है। मिल्टन ने आ, ये लाइंस कही हैं विलियम SHAKESPEARE के लिए। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही जल्दी क्वेश्चंस ख़त्म होने वाले हैं, एक दो क्वेश्चन और बचा होगा तो मैं आप लोगों से कहूँगी कि जो लोग इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देख रहे हैं उनके लिए thank you. और इतनी तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने इस वीडियो को लाइक कर दिया होगा और इसे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सारी चीज़ें आपको एक प्लेटफॉर्म पे मिलेंगी। कहीं पे आपको ग्रामर मिल रहा है, कहीं पे लिटरेचर मिल रहा है, कहीं पे पूरा कंप्लीट नहीं मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर लिटरेचर एंड लैंग्वेज दोनों चीज़ें बेहतरीन तरीके से दी जाने की कोशिश की जा रही है। मैं लिटरेचर पोर्शन पूरा देख रही हूँ, चाहे वो एल टी ग्रेड का हो या फिर आपका टी जी टी का हो, और ग्रामर तो बहुत ही इतना डीप कोई पढ़ाएगा नहीं जितना डीप इस चैनल पे पढ़ाया गया है फॉर टी जी टी P G T. और क्वेश्चंस आजकल डीप में आ रहे हैं, इसीलिए इतना डीप में पढ़ाया जा रहा है। पहले क्वेश्चन जो है ऊपर ऊपर सतह से पूछ लिए जाते थे, लेकिन अभी रूल से क्वेश्चन पूछ रहा है। तो यहाँ पर आपको सर जो पढ़ा रहे हैं वो पूरा बहुत अच्छे से, बहुत बेहतरीन ग्रामर पढ़ा रहे हैं। तो आप देखना चाहें तो जाकर ग्रामर वाली प्लेलिस्ट में पूरा देख सकते हैं। प्रीपोजिशन से आगे भी चल रहा है, ठीक। और क्या कहते हैं, लिटरेचर तो मैं देख ही रही हूँ, तो इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी हिट कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो हम बनाएं तो उस नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और इसे शेयर भी कर दीजिएगा क्योंकि इस फैमिली को बड़ा करना है। अभी लाइव क्लासेस लेती हूँ जब मैं, तो बहुत सारे मतलब बहुत कम बच्चे आते हैं क्योंकि चैनल पर अभी उतने बच्चे हैं ही नहीं लिटरेचर के। तो इसलिए आप लोगों की ये जिम्मेदारी है कि इसे अपने फ्रेंड्स सर्कल में शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लिटरेचर के स्टूडेंट्स यहाँ से जुड़ सकें। तो चलिए ऑप्शंस इसके देख लीजिए, मिल्टन, एर्नोल्ड, बेन जॉनसन या T S Eliot. Shakespeare was not of an age but for all time, यानी वो uh, सिर्फ एक एज के नहीं हैं, यानी एलिजाबेथन एज के सिर्फ नहीं हैं, बल्कि वो पूरे के पूरे uh, हर समय के लिए हैं, यानी हर समय वो रिलेवेंट रहेंगे। तो ये किसका स्टेटमेंट है? ये स्टेटमेंट है बेन जॉनसन का, यानी ऑप्शन नंबर सी है। बेन जॉनसन ने उनके बारे में बहुत सारी अच्छी अच्छी बातें कही हैं, काफ़ी स्टेटमेंट्स उनके पूछे जाते हैं। The dark lady appears in the sonnet of, किसके सोनेट में डार्क लेडी अपेयर होती है? स्पेंसर या फिर सिडनी या फिर SHAKESPEARE या फिर वर्ड्सवर्थ। तो आपको पता है SHAKESPEARE के सोनेट में डार्क लेडी अपेयर होती है। आगे है अगला question, who wrote the following lines about SHAKESPEARE। Line से क्वेश्चन आते हैं तो इसलिए आपको लाइंस याद रखनी है। Scorn not the sonnet you have frowned midness, uh, mindness of its just honours. With this key SHAKESPEARE unlocked his heart. ये किसने कहा है ये आपको बताना है। सही, अ, मतलब आंसर आपको बताना है। ऑप्शंस आप देख लीजिए, स्पेंसर, सिडनी, मार्लो या फिर वर्ड्सवर्थ। तो सही आंसर क्या होगा इसका? विलियम वर्ड्सवर्थ हो जाएगा। तो यहाँ पर कंप्लीट होती है पूरी, अ, ये क्वेश्चन की सीरीज़। ये तीसरा पार्ट था क्वेश्चंस का, दो पार्ट ऑलरेडी विलियम SHAKESPEARE पे कराए जा चुके हैं, आप देख लीजिएगा। अभी और सारे पार्ट आएँगे, अभी काफ़ी पार्ट आएँगे क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चंस का कलेक्शन है जो आपको करवाना है। और, अ, क्या कहने वाली थी मैं, हाँ मैं ये कहने वाली थी कि ये जो एलटी वाली, अ, सीरीज़ है इसमें मैं पूरा फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर और पोइट्री मैंने, अ, करवा दिया है। अ, श-, अ, शेली की जो, अ, पोएम है ओ टू वेस्ट विंड, उसको मैं कल डालूँगी और बाकी चीज़ें साथ ही साथ चलती रहेंगी। मैं साथ ही साथ टीजीटी भी ले चल रही हूँ क्योंकि कौन सा फॉर्म पहले आ जाए कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि थोड़े-थोड़े पदों के अधियाचन तो दोनों के आए हुए हैं। तो हो सकता है इस सारी प्रक्रिया वोटिंग वोटिंग और रिजल्ट के बाद जो है ये लोग कुछ वैकेंसीज ले आएँ, तो हमें पूरी तरीके से प्रिपेयर रहना है दोनों एग्ज़ाम के लिए, ताकि क्वेश्चन कहीं मतलब पेपर कोई भी आए, कोई भी एग्ज़ाम हो, तो हम प्रिपेयर रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक care. और हाँ, अ, हो सकता है वीडियोस में थोड़ा सा बैकग्राउंड में आपको नॉइज़ आया हुआ, वो हमेशा नहीं आएगा क्योंकि अभी जो है मैं ये मैं, जो वीडियो बना रही हूँ वो मैं यहाँ पे बना रही हूँ, घर में ऊपर नहीं, मतलब जहाँ पे जो हम लोग बनाते हैं वहाँ नहीं गई हूँ कुछ प्रॉब्लम की वजह से, तो इसलिए हो सकता है बैकग्राउंड में आपको थोड़ी नॉइज़ हो, लेकिन हर वीडियोज़ में ऐसा नहीं होने वाला है, तो उसके लिए सॉरी। चलिए bye bye and take care.